हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो फ्रेंड, आज हम लेकर आ गए हैं लौकी की स्वादिष्ट यम्मी हलवा की रेसिपी फ्रेंड। तो आप इसे हलवा या खीर भी बोल सकते हैं, आप इससे बर्फ़ी भी जमा सकते हैं, लौकी का बर्फ़ी। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, कितना डिलीशियस यम्मी दिख रहा है ये लौकी का हलवा। तो आप इसे कोई भी व्रत में खा सकते हैं फ्रेंड। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल में नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करें। तो फ्रेंड, लौकी के हलवा बनाने के लिए हम एक केजी लौकी लिए हैं। इसको अच्छी तरह से छील लेंगे इस तरीके से छीलनी की सहायता से। ये बहुत ही आसानी से छिल जाता है फ्रेंड, आप देख सकते हैं। तो मैं छिलनी की सहायता से छील रही हूँ। आप इस लौकी के हलवे को फ्रिज में रखकर सप्ते दिन तक भी खा सकते हैं। जब भी कभी मीठा खाने का मन हो, खाने के बाद एक दो चम्मच खा लीजिए, मुंह मीठा हो जाएगा और बच्चे भी बहुत खुश होकर खाएंगे, बहुत पसंद आता है फ्रेंड। इस तरीके से अगर लौकी के हलवा बनाएंगे तो बच्चे बूढ़े सभी को बहुत पसंद आएगा फ्रेंड। तो फ्रेंड, हम लौकी के छिलका उतार लिए हैं, आप देख सकते हैं। तो अब हम दोनों साइड का डंठल काट कर निकाल लेंगे लौकी का। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं दोनों साइड का डंठल काट कर निकाल लिए हैं। उसके बाद धोकर लेकर आ गए हैं लौकी को। फ्रेंड, लौकी को हम कद्दूकस करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी बीज नहीं है, एकदम नरम है लौकी। तो हम धोकर लेकर आ गए हैं फ्रेंड। तो कद्दूकस करने से पहले लौकी को धो लेना है, उसके बाद इस तरीके से कद्दूकस करना है फ्रेंड। ये बहुत जल्दी ही कद्दूकस हो जाता है। अगर आपके लौकी बीज वाला होंगे तो आपके हलवा या खीर अच्छे नहीं बनेंगे फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं मैं कद्दूकस कर रही हूँ, इसमें बिल्कुल भी बीज नहीं है। अगर जिसमें ज़्यादा बीज रहता है तो लोग क्या करते हैं कि बीज बीज वाले पार्ट को काट कर निकाल देते हैं, तो उससे ज़्यादा लौकी वेस्ट हो जाता है फ्रेंड। तो इसमें बिल्कुल भी बीज नहीं है। मैं सारे लौकी को कद्दूकस कर रही हूँ। तो मैं सारे लौकी को कद्दूकस कर ली हूँ फ्रेंड। तो चलिए अब हम गैस की ओर चलते हैं। तो फ्रेंड, हम व्रत के लिए बना रहे हैं, तो इधर हम गैस गर्म होने के लिए रख दिए थे कढ़ाई गैस पर। तो कढ़ाई गर्म होने के बाद हम दो चम्मच घी डाले हैं फ्रेंड, खाने वाले चम्मच से। तो घी को गर्म होने देंगे। घी गर्म हो गया है, मेल्ट हो गया है घी, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड, अब हम इसमें कद्दूकस किए हुए लौकी को डाल देंगे।
और गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे फ्रेंड, क्योंकि ये लौकी जो है इसमें बहुत सारे पानी छोड़ेंगे। तो जल्दी से हमको इसका पानी अच्छी तरह से जलाना है फ्रेंड, घी के साथ भूनना है। एकदम अच्छे से लौकी का जो एक्स्ट्रा पानी है सारे सुखा लेना है भूनते हुए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड लौकी कितना पानी छोड़ दिया है। इस वजह से हम गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे। तो इससे क्या होगा कि लौकी का पानी जो है एक्स्ट्रा जल्दी से सूख जाएगा। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं लौकी के पानी सूखने लग गया है और लौकी का कलर भी चेंज हो गया है फ्रेंड। तो मैं और थोड़ी देर पानी सुखाऊँगी लौकी का अच्छे से चलाते हुए। तो आप देख सकते हैं लौकी हमारा अच्छे से भुन गया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, चिपकने लग गया है कढ़ाई में। तो फ्रेंड अब हम इसमें दूध डालेंगे। तो आप देख सकते हैं ये दो लीटर दूध है, तो मैं दो लीटर नहीं डालूँगी, एक लीटर दूध डालेंगे और थोड़ा मलाई भी डाल देंगे। दूध में जो मलाई है वो भी हम डालेंगे। तो अच्छे तरह से मिला लिए हैं फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं एक लीटर दूध मैं डाल दी हूँ। आप चाहे तो दूध कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन दूध जितना रहेगा उतना ही टेस्टी आपका लौकी का हलवा या खीर जो भी बोलेंगे वो स्वादिष्ट बनकर तैयार होगा फ्रेंड। तो अच्छी तरह से दूध को मिला लिए हैं लौकी के साथ। अब हम इसको पकने देंगे। तो फ्रेंड दूध में मेरा तीन चार चम्मच के करीब मलाई था तो वो भी डाल दी हूँ मैं। वीडियो स्किप हो गया है फ्रेंड, तो आप देख सकते हैं मलाई ही वाइट वाइट जो दिख रहा है ये मलाई है। तो चलाते हुए अच्छी तरह से पकाना है। तो दूध थोड़ा सूखने लग गया है फ्रेंड। तो अब हम इसमें 100 ग्राम के करीब चीनी ऐड करेंगे। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, जितना आपको मीठा पसंद है। तो फ्रेंड ये जो दूध में मतलब कि हलवे में वाइट वाइट जो दिख रहा था वो मलाई था फ्रेंड। तो इतना सारे हम ड्राई फ्रूट भी काट कर रखे हैं। तो हलवा में कलर आने के लिए, मार्केट जैसा कलर आने के लिए मैं ग्रीन फ़ूड कलर डाली हूँ फ्रेंड। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, इसमें स्वाद में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बस देखने में अच्छे दिखते हैं। तो वन टीस्पून इलायची का पाउडर डाले हैं।
अच्छी तरह से सूखने तक हलवा को पकाएँगे। तो आप देख सकते हैं कलर फ़ूड डालने से क्या होता है कि थोड़ा कलर अच्छे आ जाते हैं हलवा में। तो आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस कलर आया है, एकदम मार्केट जैसा। तो फ्रेंड, मैं मार्केट जैसा बना रही थी, इस वजह से मैं ग्रीन फ़ूड कलर डाली हूँ। तो अब हम इसमें ड्राई फ्रूट डाल देंगे, क्योंकि हलवा सूखने लग गया है अब। तो मैं इसमें थोड़ा ड्राई फ्रूट डाल दी हूँ और थोड़ा सा अलग से बचा कर रख लिए हैं गार्निश करने के लिए फ्रेंड बाद में। तो चलाते हुए अच्छी तरह से सूखने तक पकाएँगे। जो भी इसमें घी, दूध जो भी है, हलवा में उसको अच्छे तरह से सुखा लेना है चलाते हुए। तो फ्रेंड लो फ्लेम में हम हलवा को पका रहे हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से हलवा बनाएँगे तो बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होगा। इतना सा ड्राई फ्रूट मैं गार्निश करने के लिए रखी थी। तो आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी हलवा में पानी नहीं है, सूख गया है अच्छे से। तो अगर आपको बर्फ़ी जमाना है फ्रेंड तो इसको और चार पाँच मिनट के करीब लो फ्लेम में पकाना पड़ेगा, लेकिन मैं बर्फ़ी नहीं
बना रही हूँ फ्रेंड, हम हलवा बना रहे हैं तो हम गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं। तो चलिए फ्रेंड, हम गर्मा गर्म हलवे को सर्व कर लेते हैं। वाह कितना डिलीशियस यम्मी बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड। इस पे मैं ऊपर से मलाई डाली थी तो इस वजह से दानेदार दिख रहे हैं इसमें वाइट वाइट। तो फ्रेंड, उम्मीद करेंगे कि आपको ये लौकी के हलवे की रेसिपी पसंद आया होगा। तो कोई भी व्रत त्यौहार में आप इस तरीके से आसानी से लौकी के खीर या हलवा या बर्फ़ी कुछ भी बना सकते हैं फ्रेंड, और दिन भर तरोताज़गी से भरे रहेंगे। तो उम्मीद करेंगे फ्रेंड कि आपको ये लौकी के हलवे की रेसिपी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।